हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और मैं welcome करती हूं आप सभी का अपने channel Khushbu vlogs and beauty में। तो सबसे पहले आप जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं या फिर जो भी मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ विटामिन सी का फेस सीरम। और आपको पता है कि विटामिन सी हमारे फेस और हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट।
मैंने इसके छिलकों को ले लिया है और अंदर से मैंने इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसमें मैं करीबन 1.5 कप पानी डालूंगी और इसे पूरी रात भीगने के लिए छोड़ दूंगी। ध्यान रखिए कि आप उतना ही पानी लें जितना आपको सीरम बनाना है, क्योंकि आप अगर इसमें 1 कप डालेंगे तो सुबह आपको आधा कप पानी मिलेगा। तो इसलिए यहाँ पर मैंने 1.5 कप पानी का यूज़ किया है।
तो रात भर मैंने इसे भिगो के रख दिया और सुबह देखिए आप इसमें कितना कम पानी बचा है और ये हल्का हल्का येलो कलर का पानी मुझे मिला।
तो मैंने इसे यहाँ खाली बाउल में निकाल लिया है। आप उस बर्तन में निकालिए जिसमें आपको सीरम बनाना है। तो मैंने इसमें ऐड करा है खादी का प्योर एलोवेरा जेल, 1 चम्मच, आपको कम लगे तो और ऐड कर सकते हैं। फिर इसके बाद आधी चम्मच मैंने आलमंड ऑयल इसमें डाला है, वो ड्राई स्किन वालों के लिए है। और इसके बाद इसे इतना मिक्स करना है कि ये सीरम के फॉर्म में आ जाए। उसके बाद इसे ऐसी खाली बॉटल में भर कर रख लेना है और आप इसका देख सकते हैं टेक्सचर कैसा है। तो अभी मैं इसे अपने हाथ पर अप्लाई करके दिखाती हूँ।
तो हमारा विटामिन सी बनकर रेडी हो गया है और ये कुछ इस तरह की बोतल में मैंने ये स्टोर करके रखा है। और आप जब भी अपना विटामिन सी बनाएं या फिर कोई भी फेस सीरम बनाएं तो आप उसे इस तरह की डार्क बॉटल में ही भर कर रखें और उसका जो कंटेनर है उसे बहुत ज़्यादा टाइट करके रखें ताकि उसके अंदर कोई हवा पास ना हो सके। और आप इसे एक हफ्ते के लिए फ्रिज में आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। और आप ध्यान रखें कि ये सीरम सनलाइट में बिल्कुल भी ना आए, ठीक है। अब मैं दिखा देती हूँ कि ये बनकर कैसा रेडी हुआ है। तो ये हल्का बहुत लाइट येलो कलर का बनकर रेडी हुआ है। ये देखिए, ये इसका टेक्सचर है। तो ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं है, थिक है और स्किन में बहुत जल्दी ये एब्सॉर्ब हो जाएगा। फ्रेगरेंस, वाओ, फ्रेगरेंस इसकी बहुत माइल्ड है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। हल्की हल्की लेमन की है और जो इसमें एलोवेरा जेल ऐड किया है हल्की हल्की उसकी है। हमने इसमें विटामिन ई क्यों नहीं इसमें ऐड किया है? विटामिन ई मतलब हर तरह से हर किसी सीरम में डाल देना मुझे ठीक नहीं लगता। और मतलब जब भी आप कोई रेमेडी देखेंगे, जब भी कोई सीरम देखेंगे तो उसमें एलोवेरा जेल और विटामिन ई कैप्सूल डालना बहुत ही नॉर्मल सा हो गया है। बट मुझे विटामिन सी के अंदर विटामिन ई डालना ठीक नहीं लगा, इसलिए मैंने इसमें ऐड नहीं किया है। आलमंड ऑयल इसमें इसलिए ऐड करा है थोड़ा सा कि अगर आपकी हल्की सी ड्राई स्किन है या फिर ज़्यादा ड्राई स्किन है तो आपको ये विटामिन सी फेस पर आराम से सूट कर जाएगा और आपकी स्किन ड्राई भी नहीं होगी। तो ये देखिए स्किन में बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो चुका है, बहुत जल्दी, और काफ़ी स्किन मुझे स्मूथ लग रही है और ब्राइट भी लग रही है हल्की हल्की।
तो ये है। और अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें जो आलमंड ऑयल है वो थोड़ा और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं और आप इसे इतना ही बनाइए जितना आपको इसे यूज़ करना है। बैकग्राउंड में वॉइस ज़्यादा आ रही है तो प्लीज़ उसे अवॉइड करना और सिर्फ मेरी वॉइस पर कॉन्सेंट्रेट करना। और इसे आप 2 टाइम पर इस्तेमाल करें, डे में और नाइट में। और रात को सोते वक्त इसका सबसे अच्छा टाइम है लगाने का, तो रात में इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए bye bye and take care.